जय shri krishna. स्वागत है आप सभी का मेरे वास्तु ज्ञान यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको शुभ संकेतों के बारे में जानकारी दूंगा। जब भी इंसान का शुभ समय आता है तो उसे कुछ संकेत नज़र आ जाते हैं। ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिससे हमें भगवान की तरफ से संकेत मिलने लग जाते हैं। हमारे साथ भविष्य में क्या होने वाला है उसकी जानकारी हमें मिल जाती है। जब भी आपका शुभ समय आने वाला होता है तो आपको भगवान से कुछ शुभ संकेत मिलने लग जाते हैं। धन प्राप्ति के, सफलता के सभी प्रकार के संकेत आपको नजर आने लग जाते हैं। आप सुबह उठकर जब भी शीशे में अपना चेहरा देखते हैं तो अगर आपको अपने चेहरे में कुछ परिवर्तन दिखाई दे या चेहरे पर चमक दिखाई दे तो आप समझ सकते हैं आपका अच्छा समय शुरू हो चुका है। यदि सुबह सुबह अचानक से रिश्तेदार या फिर आपने किसी को पैसा दिया हुआ है और वह आपको मिलने आए, आपका पैसा वापस करने आए, तो आप समझ सकते हैं कि आपका शुभ समय शुरू हो चुका है। वही कुछ संकेत पशु पक्षियों के द्वारा भी प्राप्त होते हैं, जिससे आप धन प्राप्ति का अनुमान लगा सकते हैं कि अब आपका समय आने वाला है अच्छा और धन की प्राप्ति होने वाली है। जो भी चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को भी दबा दें हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। भगवान shri krishna kehte hai इंसान जैसा कर्म करता है उसी प्रकार से उसे धन की प्राप्ति होती है, परिवार की प्राप्ति होती है, उसका संपूर्ण जीवन व्यतीत होता है। वही जब इंसान के शुभ समय आते हैं तो उसे कुछ संकेत दिखाई देते हैं। पशु पक्षियों के द्वारा भी हमें शुभ संकेत दिखाई देते हैं। अचानक से घर में चींटियों का आना भी शुभ संकेत माना जाता है। बंदर अगर आम की गुठली आपकी छत पर फेंक दे तब भी शुभ संकेत माने जाते हैं। रास्ते में अगर अचानक से बिल्ली सामने आ जाती है और वह साइड में होकर के आपके निकल जाती है तो ये भी शुभ संकेत माने जाते हैं। काली चींटियाँ घर में आना माता lakshmi का संकेत होता है। अगर अचानक से आपके घर में काली चींटियाँ आ जाती हैं तो यह भी शुभ संकेत माना जाता है। जब भी आप निंद्रा में हो और अचानक से आपको कोई दिव्य देवी दर्शन हो, अचानक से शुभ संकेत मिलने शुरू हो जाते हैं तो अब आपको समझ लेना चाहिए। आप सुबह जब भी घर से निकलते हैं तो कोई भी पानी या दूध से भरा बर्तन लेकर आपके सामने आ जाए तो आपको शुभ संकेत समझ लेना चाहिए। आपके छत पर अचानक पक्षियों का आना शुभ संकेत माना जाता है। आपके छत पर आकर के पक्षी अचानक से जल पीते हैं, पानी पीते हैं तो यह शुभ संकेत माना जाता है। माता lakshmi की कृपा आपके ऊपर होने वाली है, इसके संकेत कई प्रकार से आप समझ सकते हैं। अगर अचानक से आपके घर में छिपकली एक साथ तीन या चार छिपकली आ जाए तो यह भी शुभ संकेत माना जाता है। इससे आप अंदाज लगा सकते हैं कि यह माता lakshmi के आने के शुभ संकेत हैं।
ऐसा अगर आपके घर में भी होता है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका समय बदलने वाला है। अचानक से ऐसा होता है तो यह माता lakshmi के प्रसन्न होने के कारण होते हैं। जल्दी ही आपका शुभ समय बदलेगा और आपको अनेकों प्रकार की सफलताएं मिलना शुरू हो जाएंगी। हमारे शरीर के दाहिने अंगों का फड़कना भी शुभ माना जाता है। अचानक से दाहिने गाल, दाहिनी बाजू या दाहिने हाथ फड़कना व्यक्ति के सुख समृद्धि की ओर इशारा करते हैं, जिससे कि उसे प्रत्येक क्षेत्र में बरकत और सफलताएं मिलना शुरू हो जाती हैं। माता lakshmi की भरपूर कृपा होती है। कुछ ऐसे ही संकेत होते हैं, इंसान अनुमान लगा सकता है कि उसका समय बदलने वाला है। व्यक्ति को जब भी धन की ज़रूरत हो, पहले आप धन मांगने जाते थे, आपको धन नहीं मिलता था, अचानक से आपको धन मिलना शुरू हो जाए, आपका कर्जा चुकना शुरू हो जाए, तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि जल्दी ही आपका समय बदलने वाला है। तो ये कुछ संकेत थे। इन संकेतों के द्वारा आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका समय शीघ्र ही बदलने वाला है और माता lakshmi की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। आप सभी पर ऐसे ही माता lakshmi की कृपा बनी रहे। नई नई जानकारी की वीडियो पाने के लिए, उनका नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट जानकारी के लिए नेक्स्ट video में। जय माता lakshmi.